हे एवरीवन, मैं Rahul और आप देख रहे हैं Mission Competition. आप लोगों के बीच आज मैं फिर से हाजिर हूं एक और Daily dose का वीडियो लेके। दोस्तों, कल हमारा इलेक्शन कमीशन के ऊपर वीडियो डिटेल लेक्चर अपलोड हुआ है। अगर अब तक आप लोगों ने वो नहीं देखा, आई बटन में वीडियो अवेलेबल है, आप जाके जरूर देखें। बिल्कुल डिटेल लेक्चर है, उसमें आपके जितने भी डाउट्स हैं इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड सारे के सारे क्लियर होंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहूँगा कि अगर आपको हमारा ये Daily dose का वीडियो अच्छा लगता है, अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है, अगर आपको ये पसंद है देना, तो वीडियो बिल्कुल स्किप ना करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपके लिए हैंड पिक्ड लेके आते हैं। और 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 प्लीज़ अपना स्कोर ज़रूर से ज़रूर मेंशन करें नीचे, इससे हेल्दी कंपटीशन क्रिएट होता है। आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मुगल इंडिया में फसलों से संबंधित जिनसे कामिल शब्द का सही अर्थ दर्शाता है? ऑप्शन है हमारे धान की फसल, एकदम सही फसल, दलहन और शुष्क क्षेत्र में उगाई जाने वाली फसल। और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एकदम सही फसल। ठीक है, तो कपास और गन्ने जैसी फसलों को बेहतरीन जिन्स ए कामिल कहा जाता था। ठीक है, चीनी, तिलहन और दलहन जैसी नकदी फसलें भी इसके अंतर्गत आती थी। अब एकदम सही फसल से मतलब ये है कि जिस फसलों की सबसे बेहतरीन पैदावार होती थी, जिस साल भरपूर मात्रा में होती थी, उसे एकदम सही फसल कहा जाता था। ओके, बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, पहचाने की भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन दोनों में से कौन सा पहलू सामान्य नहीं है? ओके, ऑप्शन है हमारे ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत प्रेम, मूर्तियों की पूजा, रहस्यवाद, पवित्र तीर्थों की यात्रा। और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मूर्तियों की पूजा यानी आइडल वर्शिप। ओके, तो सूफी आंदोलन में मूर्ति पूजा को सामान्य जो है तौर पे भक्ति आंदोलन में मूर्ति पूजा को ही मान्यता नहीं दी गई थी। ठीक है, कहाँ? सूफी आंदोलन में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित जोड़ियों में से पता करें कि कौन सही रूप से मेल खाता है। ओके, ऑप्शन है हमारे अकबरनामा अब्दुल हमीद लाहौरी, बादशाहनामा जहीरुद्दीन बाबर, हुमायूंनामा गुलबदन बेगम, बाबरनामा अब्दुल फजल अलीमी। और हमारा करेक्ट आंसर है Option number C, Humayun Nama Gulbadan Begum. ठीक है, यहाँ पे ढूंढना था निम्नलिखित जोड़ियों में से पता करें कौन सही रूप से मेल खाता है। तो हमारा जो सही मेल खाता है वो है हुमायूं नामा गुलबदन बेगम। तो हुमायूं की जीवनी का जो, जीवनी के ऊपर जो किताब लिखी गई थी उसका नाम था हुमायूं नामा, जो उनकी बहन गुलबदन बेगम ने लिखा था। इसमें हुमायूं को काफ़ी विनम्र स्वभाव का बताया गया है। देख लो भाई, अगर आपने history पढ़ा होगा तो आपको पता होगा हुमायूं कैसा था। हुमायूं की मृत्यु, मृत्यु कैसे हो गई ये भी आप जान जाएं तो अचानक सीढ़ियों से गिरने के कारण उसकी मृत्यु होगी। इसके पीछे और भी बहुत सारे रीजंस बताए जाते हैं जो कि इसमें हम डिस्कस नहीं करना चाहेंगे, वीडियो लंबा हो जाएगा। तो चलिए इसको रहने देते हैं, बढ़ते हैं वीडियो में आगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें। कैबिनेट मिशन, क्रिप्स मिशन, खिलाफत आंदोलन, पाकिस्तान प्रस्ताव। ठीक है, इन घटनाओं का सही कालानुक्रम सजाना है, यानी कि the correct chronological order of these events are, कौन सा है जो पहले हुआ, उसके बाद कौन हुआ, उसके बाद कौन हुआ, उसके बाद कौन हुआ, ये हमें बताना है। सही क्रम इनका हमें बताना है। ओके, और हमारा करेक्ट आंसर है option number D. Okay, three four two one, यानी कि खिलाफत आंदोलन जो है इस समिति का गठन हुआ था 1919 में, मुंबई में किया गया था। पाकिस्तान प्रस्ताव ये जो है इसका गठन हुआ था मार्च 1940 में, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग द्वारा इसका जो है प्रस्ताव लाहौर सत्र में पेश किया गया था। ठीक है, क्रिप्स मिशन ये लेबर पा-, लेबर पार्टी के सौजन्य से भेजा गया था, जिसका मानना था कि भारतीयों को स्वशासन का अधिकार होना चाहिए। और कैबिनेट मिशन इसे वर्ष 1946 में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एटली ने भारत के एक तीन सदस्यीय उच्च स्तरीय शिष्टमंडल भेजने की घोषणा की। इस शिष्टमंडल में ब्रिटिश कैबिनेट के तीन सदस्य Lord Patrick Lawrence, Sir Stafford Cripps तथा एवी अलेक्जेंडर, ये तीनों इस कैबिनेट में थे। इस मिशन को विशेष अधिकार दिए गए थे तथा इसका कार्य भारत को शांतिपूर्ण सत्ता हस्तांतरित करने के उपाय एवं सारे के सारे जो, अ, तरीके हैं उनको तलाश करने के लिए इसको भेजा गया था भारत में। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, सही विकल्प चुने यूरोपीय यात्री जिन्होंने सती प्रथा का विस्तृत विवरण दिया है। ओके, हमारे ऑप्शंस हैं John Baptiste Trevier, Municchi, Francois Bernier, Roberto Nobili. और हमारा करेक्ट आंसर है option number C, Francois Bernier. तो फ्रैंकोइस बर्नियर ये फ्रांस के थे। इन्होंने चिकित्सा, राजनीतिक, दार्शनिक तथा एक इतिहासकार भी ये थे। इन्होंने ही जो है सती प्रथा का जो है पहले ऐसे यूरोपीय यात्री थे जिन्होंने सती प्रथा का बहिष्कार किया। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सही विकल्प चुने। बुद्ध के जीवन काल के दौरान और उनकी मृत्यु के बाद बौद्ध धर्म तेजी से विकसित हुआ। ओके, हमारे ऑप्शंस हैं ऑप्शन नंबर ए, बुद्ध और उनके शिष्यों ने प्राकृत में शिक्षा दी, बौद्ध धर्म में अनुष्ठानों को महत्व दिया गया, मौजूदा सामाजिक प्रथा, प्रथाओं से लोग असंतुष्ट थे, संघ में केवल पुरुषों को अनुमति दी गई थी। और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मौजूदा सामाजिक प्रथाओं से लोग असंतुष्ट थे। ठीक है, तो लोग जो है जो करंट उस समय सिचुएशन था उससे अनसेटिस्फाइड थे। ओके, इसका करेक्ट आंसर ये होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, अकबर के शासनकाल में मीर बख्शी निम्नलिखित में से किसके लिए जिम्मेदार थे? ओके, ऑप्शन है हमारे राजस्व संग्रह, वेतन का भुगतान, सैन्य प्रशासन के प्रमुख, नोबेलिटी के प्रमुख। और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर <coughs> सॉरी बी, वेतन का भुगतान। तो जो मीर बख्शी थे ये जो है सरखात नाम के पत्र पर हस्ताक्षर के बाद ही ये एक सरखात नाम का पेपर होता था, उस पर इनके साइन लगते थे, उसके बाद ही जो सेना को जो सैलरी वगैरह जो है ये अलाउंसेस सेना को प्रदान की जाती थी। तो मीर बख्शी जो है वो अकबर के शासनकाल में पेमेंट ऑफ सैलरी यानी वेतन के भुगतान के लिए जिम्मेदार थे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, कलकत्ता में लॉटरी समिति का गठन अंग्रेजों ने कुछ उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए किया था। बता दें कि समिति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। ठीक है, ऑप्शंस देख लें हम। हमारे ऑप्शंस हैं, लॉटरी समिति ने कलकत्ता की एक व्यापक तस्वीर प्राप्त करने के लिए शहर का एक नया नक्शा बनाया। समिति ने शहर के भारतीय हिस्से में सड़क निर्माण गतिविधियों का संचालन किया। ऑप्शन नंबर सी, समिति ने मजदूर गरीबों के लिए घर बनाए। ऑप्शन नंबर डी, समिति ने अतिक्रमणकारियों के नदी तट पर साफ किया। और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, समिति ने मजदूर गरीबों के लिए घर बनाए। ओके, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। अब यहाँ कुछ इसका डिटेल सुन लेते हैं, जान लेते हैं। लॉटरी कमेटी ने शहर का एक नया नक्शा बनवाया जिसमें कलकत्ता की एक मुकम्मल तस्वीर सामने आ सके। कमेटी की प्रमुख गतिविधियों में शहर के हिंदुस्तानी आबादी वाले हिस्से में सड़क निर्माण और नदी के किनारे अवैध कब्जे हटाने शामिल थे। ठीक है, अब शहर के भारतीय हिस्से को साफ सुथरा बनाने के मुहिम में कमेटी ने बहुत सारी झोपड़ियों को तोड़फोड़ दिया और गरीब मेहनतकश गरीबों को वहां से बाहर निकाल दिया और कोलकाता के बाहरी किनारों पे उन्हें बसाने के लिए ऑर्डर पास किया गया। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। जी, बंगाल में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ऑप्शन से हमारे स्थायी समझौता 1793 में लागू हुआ था। 1797 में बर्धमान में एक नीलामी हुई जिसके दौरान वर्धमान के राजा द्वारा रखे गए कई महल संपदा बेचे जा रहे थे। ऑप्शन नंबर सी, जो लोग भुगतान करने में विफल रहे उन्हें राजस्व वसूली के लिए नीलाम किया जाना था। ओके, और ये अजम्पशन है, अब इन तीनों में कौन सही है कौन नहीं है, कितना सही है ये बताना है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, और हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वन, टू और थ्री, तीनों के तीनों सही हैं। यानी कि जो बंगाल में ब्रिटिश इंडिया कंपनी की स्थापना के बारे में निम्नलिखित कथन यहाँ दिए गए हैं ये तीनों सही हैं। यानी कि स्थायी समझौता 1793 में लागू ये हो गया था। 1797 में वर्धमान में एक नीलामी हुई जिसके दौरान वर्धमान के राजा द्वारा रखे गए कई महल संपदा बेच दिए गए। और ऑप्शन नंबर सी, जो लोग भुगतान करने में विफल रहे उन्हें राजस्व वसूली के लिए नीलाम किया जाना था। ये तीनों ऑप्शंस हमारे करेक्ट हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का Daily dose का वीडियो history के ऊपर। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मुझे नहीं पता कैसे भी करो, कुछ भी करो, बस दबा के शेयर करो, ठीक है, और दबा के लाइक्स करो और अपने स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। चलिए टिल देन आज के लिए बस इतना ही। Do take care of yourself, God bless you all and keep watching our channel Mission Competition. Take care, bye bye.